मार्केट का बॉटम लगबग 10 बचे के आसपास लग रहा था और उससी समय मैंने टेलिग्राम पर यह अपडेट किया था एज पर माई एक्सप्रियेंस बॉटम विल बी डन तुड़े अराउंड 21796 तो मुझे कहीं न कहीं जो फ्यूचर का डेटा है वहाँ पर देखे प्लस प्राइस एक्शन और एलिट वेव की काउंटिंग को देखे ऐसा लग रहा था कि यहां पर जो बॉटम का फॉर्मिशन हो जाना चाहिए अभी डेटा सब्डियूड है जैसे ही end of the day FISDIS का डेटा अपडेट होगा मैं आप तो के साथ जरूर शेयर करूगा या तो टेलिग्राम पे या तो मैं आपके साथ community टैप पे वो डेटा शेयर करूगा इसके बाद मैंने कुछ stocks भी यहां पे recommend किया जो कि काफी अच्छे लग रहे थे और वहां से सारे stock आप देख सकते काफी अच्छे move में हैं मैंने वहां पे KDDL शेयर किया वहां पे मैंने KCP शेयर किया आईरिस clothing मैंने शेयर किया प्लस नवीन फ्लोरीन के लिए मैंने यहां से entry दे रहा है तो हाई everyone मेरा नाम है कुमार गौतम और मैं आप सब का आपके अपने YouTube चैनल में बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ तो चलिए अब हम यहां से आगे बढ़े और निफ्टी का जो जर्नी है हम उसे आगे लेके चले हमने discuss किया था कि निफ्टी के अंदर जो जो कि मैं यहां पर यहां पर मेरी complete reading है तो अगर इस चार्ट की हम बात करें तो यहां पर जो है wave 5 लगा then after wave 5 यह जो wave 5 है यह wave 5 आपका यहां से देखेंगे तो यह counting बिल्कुल initial stage है तो यहां पर wave 3 है यहां पर wave 4 है तो यह wave 3 का wave 5 लगा इसके बाद हमें यहां पर correction देखने flat correction है क्योंकि B almost 100% के आसपास का level है और वहां से हमें retracement देखने को मिल रहा है तो मैंने जो price projection किया था यहां पर A का length और C का length है वो लगबग 21,796 के आसपास में आने के बाद पूरा हो रहा था तो यह एक कारण था कि मुझे यहां पर लगदा था कि यह target यहां पर हो गया और यहां पर bottom बनके अब हमें यहां से reversal देखने को मिलेगा प्लस एक चीज़ आपको यहां पर देखने को मिलेगा जो कि एक हमें common scenario price action के भिहाब पर हर दिन देखने को मिल रहा था कि कोई भी यहां पर selling आ रहा था जैसे कि मानलीजे यहां पर selling आया next एक halt candle बना और follow through selling यह यहां पर हमें देखने को मिला अगले दिन फिर यहां पर एक halt candle बना next एक वापस हमें एक selling देखने को मिला यहां पर वापस हेक हौलड candle बना जो market है यहां से वापस selling आप इमीडियेट यहां पर reversal के sign यहां पर देखने स्टार्ट हो गया था क्योंकि जो selling है वो हमेशा fast होत तो यहां पर यह जो trend line है वेब second का और वेब fourth का trend line है जो मैंने पहले भी आपके साथ discuss किया था कि यह trend line break नहीं होना चाहिए और इसके नीचे closing नहीं आनी चाहिए तो जो closing है हमें trend line के ऊपर भी आते हुई दिख रही है है यहां पर आसपास में कहीं भी कोई डिक मेंदा तो हम इसको long कर सकते है stop loss जो हमारा होगा यह swing low का ही होगा मतलब 21 796 का और positionally हम इस rate को plan कर सकते हमें यहां nifty के अंदर एक नया all time high punch होता हुआ दिख सकता है और मैं एक चीज़ और बताना चाहूँगा क्योंकि यह काफी complex correction में आया है तो अगर आप देखेंगे तो मतलब की यहां से यहां तक में अगर जो time frame यूज हुआ है यहां से यहां से यहां तक में अगर हम देखें तो almost यहां पर 106 candles लगे 75 minutes की तो मतलब यह जो move यहां पर आना चाहिए यह कहीं न कहीं 50 to 55 candle के अंदर यह move हमें all time high यहां buy on dip का strategy होगा अगर हम bank 50 की बात करें तो bank 50 में यहां पे अगर आप देखेंगे तो यहां पे भी same pattern चला था WXYZ और हमने last वीडियो में discuss किया था कि bank 50 हमें 47,200 एक काफी अच्छा level है यहां से हमें एक bounce back देखने को मिल सकता है बिलकुल same level पे आने के बाद हमें यहां पे bank 50 उतना importance नहीं रखता है बट जब भी 38% का level break होता है तो यह एक बड़े candle से break होता है तो make sure अगर इसका breakout आना है तो हमें यहां पे बहुत wild move देखने को मिलेगा मतलब जो candle होगा अच्छे बड़े size का candle से यह breakout होगा तो फिर इसके ऊपर यहां के support लेके फिर bounce करता हुआ हमें यह दिखेगा तो bank nifty भी हमारे लिए buy on dip है बट best level bank nifty के buy करने के लिए क्या होगा अगर हमें कोई dip मिलता है यहां से 127% मतलब की मैं इससे हटाता हूँ मतलब अगर मान लिजए कि यह आपको 47 200 के आसपास का level हमें मिलेगा हम यहां पे इसको आराम से buy करता है swing low का stop loss रखें अगर हम यहां देखें यह 50% का fall था जब वेब वन का formation हुआ वेफ सेकंड का formation 50% fall पर देखने को मिला था इसके बाद अगर हम यहां पर देखें वेफ थर्ड का formation तो यह भी fall हमें 50% तक कहीं देखने को मिला था इसके बाद यह जो आपका wave का formation हो रहा है मैं शूर था कि यह जो fall है यह भी हमें 50% को ही देखने को मिलेगा और बिलको 50% के level से हमें यह bounce करता हुआ देख रहा है तो मैं शूर था मुझे कहीं न कहीं यह था कि हाँ यहां से हमें एक bounce pack देखने को मिल सकता है और काफी अच्छा recovery candle यहां पर बनता हुआ देख रहा है daily time frame पर bank nifty के अंद कर रहा था कि आखिर यहां पर क्या activity चल रही है तो आप देखेंगे early morning से मैं देख रहा था कि जो यह आपका level है 10130 मतलब यह जो ratio है future minus spot का ratio मतलब की जो future का price है और spot का price है तो यह को इसको मैंने difference किया यहां पर मैंने minus किया यह वो ratio future minus spot तो यहां पर आपको देखने को कि यहां पर difference है it means कि एक short covering के तरफ इंडिकेशन दे रहा है यहां पर आपको 106,102,1010 मतलब कहीं पर भी यह जो ROC का जो यहां पर यह था कि future minus spot का ratio यह continuously increase होता हुआ दिख रहा था यहां पर 134 आपको देखने को मिलेगा तो यह continuously आपका increase होता हुआ देखने को मिल रहा था तो यह एक मुझे एक अलग से confirmation दे रहा था कि हाँ एक short covering हमें यहां पर देखने को मिलेगी और short covering expected है तो इस वज़े से मैंने वहाँ telegram पर update किया था कि यहां से जो move है वो काफी अच्छा move देखने को मिल सकता है और reversal यहां से हो सकता है तो nifty और bank nifty मैं यह सोच के चल रहा अगर हम यहां पर देखें तो आपको देखने को मिलेगा A B C यह 3 move में W का formation हुआ यहां पर wave X का formation देखेगा यहां पर wave Y का formation देखेगा यहां पर wave double X का formation और यहां पर तीन में फिर Z का formation होता हुआ देखे और यहां price bounce कर रहा है जो कि 38% का level है इसका support लेकर तो काफी अच्छे support पे इसको हम पोजिशनली यहां से buy करके चल सकते हैं आने वाले time में हमें यहां पर target like 371 बट जब भी यह double triple correction का formation होता है और इसके बाद जब price bounce करता है तो जो minimum target निकलता हो 127% का निकलता है मतलब कि 531 का positional target हमें यहां पर देखने को मिल सकता है KDL जासा मैंने आपको telegram में दिखा है मैंने वहां पे share किया था यहां पे भी कुछ same pattern बनता हो दिख रहा है आपको कि WX YXXZ और इसके बाद price यहां से reverse कर रहा है इसके बाद हमें breakout दिख रहा है price 38% के उपर closing आ रहा मतलब 8690 के उपर काफी लंबे time से consolidation में था अब यहां से reversal बनता हुआ दिख रहा है तो इसको भी long कर सकते यहां पे भी जो target निकलेगा positionally 121 का और next talk की बात करें ICIC approve life मैं continuously cover कर रहा हूँ तो यहां पे भी अच्छा momentum देखने को मिल सकता अभी भी हमारा 656 rupees का target यहां पे subdued है बाखि Sun TV को भी देखे Sun TV में भी आप देखेंगे 61.8% के आसपास में halt कर रहा है और जैसा मैंने आपको बता है कि जब भी एक बड़ा support या बड़ा resistance ब्रेक होता है तो वहां पे एक बड़ा candle बनने के chances होते हैं तो इसको अंकल intraday के लिए भी mark करके चल सकते हैं अगर इसको breakout देना है तो एक बड़े candle से ही यह इसका breakout देगा जैसे कि आप dr. लाल पैत में देख सकते हैं जो हमने आपके पास वो पोटफोलियो में जरूर पड़ा होगा तो मैं उमीद करता हूँ आपको यह वीडियो समझ में आया वीडियो पसंद आया एलिट वे प्राइस एक्षिन और डेटा एनालिसिस का कॉंबिनेशन समझ में आया और अच्छा लगा अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक जरूर करें चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें थैंक्स फर वाचिंग कीप लर्निंग एन कीप अर्निंग